Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, MCC का प्रोविजनल result आ चुका है, फाइनल result आज आ जाएगा। इसके बाद में अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड होना शुरू हो जाएंगे। मैं आपको यहां पर हर एक course की Cutoff बता देता हूं। AIIMS की Cutoff बताऊंगा कैटेगरी वाइज, bds की Cutoff बताऊंगा, BSc Nursing ESIC की Cutoff इस वीडियो में मैं आपको कैटेगरी वाइज बताने वाला हूं। MBBS की Cutoff का ऑलरेडी मैंने कल वीडियो बना दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो वो चैनल सर्च करके देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम AIIMS की लास्ट Cutoff की बात करें तो ओपन कैटेगरी में 4737 ऑल इंडिया रैंक पर 649 मार्क्स पर AIIMS मदुराई लास्ट मिला है। ईडब्ल्यूएस में 6407 रैंक जिसके 641 मार्क्स थे, AIIMS मदुराई मिला है। ओबीसी कैटेगरी में 5866 रैंक पर 643 मार्क्स AIIMS मदुराई मिला है। और एससी कैटेगरी में 44,363 रैंक पर 557 मार्क्स पर AIIMS मदुराई मिला है। इसमें एसटी कैटेगरी में AIIMS रायपुर मिला है 71,858 रैंक जिसके 516 मार्क्स थे। तो ये AIIMS की लास्ट Cutoff है। इसके बाद में bds की Cutoff मैं आपको यहां पर बता देता हूं। ओपन कैटेगरी में 29,654 रैंक पर जिसके 582 मार्क्स थे, government डेंटल कॉलेज रिम्स कडापा मिला है। इसके बाद में ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो 32,697 रैंक जिसके 577 मार्क्स थे, सेम कॉलेज मिला है। ओबीसी कैटेगरी में 32,572 रैंक पर जिसके 577 मार्क्स थे, जीडीसी रिम्स कडापा मिला है। एससी कैटेगरी में 1,12,682 रैंक पर जिसके 465 मार्क्स थे, जीडीसी त्रिवेंद्रम मिला है। एसटी कैटेगरी में 1,60,234 रैंक पर जिसके 416 मार्क्स थे, जीडीसी रिम्स कडापा मिला है इसमें। तो ये तो Cutoff थी bds की और AIIMS की। अब बात करेंगे हम BSc Nursing की फीमेल कैंडिडेट्स के लिए। तो ओपन कैटेगरी 77,977 रैंक जिसके 508 मार्क्स थे, राजकुमारी अमृता कौर न्यू दिल्ली का मिला है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 93,257 रैंक जिसके 488 मार्क्स थे, सेंट स्टेफन दिल्ली मिला है। ओबीसी कैटेगरी में 87,822 जिसके 495 मार्क्स थे, राजकुमारी अमृता कौर मिला है।
इसके बाद में एससी कैटेगरी में one lakh eighty seven thousand six hundred seventy five rank पर थ्री नाइन्टी टू जिसके मार्क्स थे सेंट स्टेफन दिल्ली मिला है। एसटी कैटेगरी में two lakh forty three thousand two hundred sixty five जिसके थ्री फोर्टी नाइन मार्क्स थे लक्ष्मीबाई दिल्ली का मिला है। तो ये तो थे BSc Nursing के लिए, फीमेल कैंडिडेट के लिए। अब मेल कैंडिडेट की बात करें तो बीएचयू मिला है मेल कैंडिडेट में। मेल कैंडिडेट के दो ही कॉलेज हैं, कस्तूरबा और बीएचयू। तो बीएचयू में ओपन कैटेगरी में जिसके 42,518 रैंक था, 560 मार्क्स थे, बीएचयू मिला है। ईडब्ल्यूएस 54,610 रैंक जिसके 541 मार्क्स थे, बीएचयू मिला है। ओबीसी कैटेगरी फाइव one thousand eight hundred twenty seven जिसके 545 मार्क्स थे, बीएचयू मिला है। एससी कैटेगरी one lakh forty seven thousand eight hundred one rank पर जिसके फोर ट्वेंटी एट मार्क्स थे और एसटी कैटेगरी में ये one lakh seventy six thousand four hundred thirty eight rank जिसके फोर जीरो टू मार्क्स थे, बीएचयू मिला है। अब बात करेंगे हम ईएसआईसी की। आ, मैं आपको जो ये कट ऑफ बता रहा हूं ये लास्ट कट ऑफ है। ओपन कैटेगरी की 53,206 रैंक जिसके 543 मार्क्स थे, ईएसआईसी बीटा बिहार का मिला है। ईडब्ल्यूएस 74,441 रैंक 513 मार्क्स ईएसआईसी कोलाम मिला है। इसके बाद ओबीसी 69,685 519 मार्क्स बीटा मिला है। एससी कैटेगरी two lakh thirty thousand three hundred thirty seven rank जिसके थ्री फाइव नाइन मार्क्स थे, ईएसआईसी बीटा मिला है। एसटी कैटेगरी में जोका मिला है ninety seven thousand two sorry nine lakh seventy two thousand four hundred eighty one जिसके वन जीरो थ्री मार्क्स थे, उसको ईएसआईसी जोका मिला है। तो ये ईएसआईसी की कट ऑफ है। तो सभी कोर्सेज की लास्ट कट ऑफ मैंने बता दी है। MBBS का पहले वीडियो बना चुका हूं, वो कट ऑफ आप चैनल सर्च करके देख सकते हैं। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।